carnot cycle एक साइक्लिक प्रोसेस है जिसको हम हीट इंजन जो हमें पढ़ने हैं उसमें हमें एक ही चीज़ पढ़नी होती है, carnot cycle. क्यों पढ़ते हैं? बहुत ही सिंपल है, इसलिए पढ़ते हैं इसको, बनना कॉम्प्लिकेटेड होती है तो हम नहीं पढ़ते इसको। यहाँ पे एक ही फॉर्मूला हमारे काम का आता है। देखो एफिशिएंसी की जो वैल्यू होती थी हमने देखी थी, वो होती थी one minus Q out divided by Q in के बराबर होती थी। carnot cycle में हमारे पास यहाँ पे एक स्पेशल फॉर्मूला आ जाता है, एफिशिएंसी फॉर कार्नट स्पेशल हो जाता है ना, one minus temperature of cold upon temperature of hot. बस यही फॉर्मूला, इस पे सारे के सारे क्वेश्चंस होने वाले हैं। अब एक चीज़ और है कि carnot cycle होती क्या है ये भी देख लेते हैं। पहली चीज़ तो हमें carnot cycle बनानी है, इस तरीके से बनानी है, एक साइक्लिक प्रोसेस होना चाहिए जिसमें हीट ट्रांसफ़र जब भी होगा डेल्टा टी की वैल्यू ज़ीरो होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास देखो फॉर रिवर्सिबल, रिवर्सिबल हमारे पास delta T during heat transfer is equal to zero होना चाहिए। डेल्टा टी क्या चीज़ होती है? टेम्परेचर भाई, जो हमारी गैस का टेम्परेचर है और सराउंडिंग का टेम्परेचर दोनों सेम होने चाहिए। तो अब देखो सराउंडिंग की जब बात हो रही है, हम जब भी इस हीट साइकिल की बात करते हैं, कोई भी हीट इंजन बनाते हैं, तो हमारे पास दो सराउंडिंग के लेवल होते हैं। एक होता है हॉट टेम्परेचर जिसको हम हीट रिजर्वायर बोलते हैं, जिससे हम हीट लेते हैं। एक होता है हमारे पास कोल्ड टेम्परेचर जो कि हमारा सिंक होता है, उसमें हम हीट को डंप करते चलते हैं। तो पहले तो भाई हम हमारी सराउंडिंग बना देते हैं भाई। यहाँ पे एक होगा मेरे पास इस तरीके से कुछ टी हॉट, इस तरीके से मैं इसको लिख देता हूँ ऐसे। दूसरा होगा मेरे पास इस तरीके से, ये सब क्या है हमारे पास आइसोथर्म, ये हो गया मेरे पास टी कोल्ड। जब भी हम हीट एब्जॉर्ब करेंगे सराउंडिंग सिस्टम से, मतलब बाहर से जहाँ से भी लेनी, जो भी हमें हीट दे रहा है, उस वक्त डेल्टा टी की वैल्यू ज़ीरो होनी चाहिए। अच्छा, तो मैं हीट लूँगा तो मेरा प्रोसेस आइसोथर्मल ही होना चाहिए, ठीक है भाई, आइसोथर्मल ही हमारा प्रोसेस होगा। अच्छा, इसको थोड़ा सा और इधर ले दूँ, नहीं तो डायग्राम नहीं बनेगा। अच्छा ओके, आइसोथर्मल ही प्रोसेस हो सकता है। अब आइसोथर्मल में मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो इधर जाऊंगा या फिर मैं इधर जाऊंगा। अब आप देखोगे जब हम हीट एब्जॉर्ब करते हैं आइसोथर्मल में हमें इधर जाना होता है। तो सबसे पहला जो हमारे पास प्रोसेस आ जाता है वो आ जाता है इस तरीके से, this is one, first is isothermal expansion. इसी प्रोसेस में हम हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, हम नहीं करते हैं, हमारी जो गैस है पिस्टन के अंदर वो कर लेती है। तो आप यहाँ पे ऐसे बना भी सकते हो भाई, इसमें कुछ हीट इसने इन कर ली इस तरीके से, हीट इन करी है एट टेम्परेचर टी हॉट, ठीक। अब फिर इसके बाद दूसरा प्रोसेस होना है कुछ और, क्योंकि यहीं से अगर मैं वापस आ गया तो फिर तो भाई हमारे पास वर्क डन वगैरह सब कुछ जितना पॉजिटिव था उतना ही नेगेटिव हो जाएगा, साइकिल का वर्क डन ही नहीं है, ऐसी साइकिल करके फ़ायदा क्या। तो अब मेरे को किसी और टेम्परेचर पे जाना है, नीचे वाले टेम्परेचर पे आना है, नीचे वाले टेम्परेचर पे आऊँगा। अब सराउंडिंग के टेम्परेचर हमारे पास दो ही हैं, अगर बीच में मैंने हीट ट्रांसफ़र कर दी तो वो इन दोनों के अलावा कोई टेम्परेचर पे हो जाएगी, कुछ डेल्टा टी की वैल्यू हो जाएगी। आ, आ, आ।
अगला फिर हमारे पास होना चाहिए कि भाई ऐसा प्रोसेस जिसमें हीट ट्रांसफ़र ही ना हो, और वो प्रोसेस होता है हमारे पास एडियाबेटिक। तो फिर अब हम क्या करते हैं, एडियाबेटिक प्रोसेस। यहाँ से मुझे एडियाबेटिक तरीके से नीचे आना है, ठीक है। तो मैं कैसे आ सकता हूँ, यहाँ से मैं ऐसे ही आ सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं कंप्रेशन करूँगा तो फिर मैं ऊपर चला जाऊँगा और मुझे आना पड़ेगा नीचे। एक ही रास्ता बचता है मुझे, भाई ऐसे आओ नीचे। हमारे पास जो सेकंड हो जाता है वो हो जाता है एडियाबेटिक एक्सपेंशन। एडियाबेटिक एक्सपेंशन में हमारे पास Q is equal to zero, कोई हीट ही नहीं दी हमने, ठीक, ऑल राइट। फिर उसके बाद अब मुझे पहुंचना तो ओरिजिनल पे ही है, अब मेरे को वापस इसको ऐसे कुछ लाना पड़ेगा। तो वापस लाने के लिए कुछ इस तरीके से मैं लाऊंगा। जब मैं इसको यहाँ तक वापस लाता हूँ तो अब ये हीट रिजेक्ट करेगी, ये हीट रिजेक्ट करती है इस तरीके से, क्यू आउट हो जाती है हमारे पास यहाँ पर, ठीक है भाई। तो हमारे पास जो थर्ड आ जाता है वो आता है आइसो थर्मल, क्या बोलेंगे इसको, वॉल्यूम कम हो रही है तो इसको हम बोलते हैं कंप्रेशन। इसमें हमारे पास हीट रिजेक्ट होती है, ऑल राइट। और फिर चौथा, अब देखो फिर से मेरे को वापस यहाँ पे ही पहुँचना है, कैसे पहुँचूँ, बीच में प्रोसेस ऐसा होना चाहिए कि कोई हीट ट्रांसफ़र ना हो, हीट ट्रांसफ़र हुआ तो फिर इरिवर्सिबल हो जाएगा। तो भाई हमारे पास एक ही ऑप्शन है, यहाँ पे होना पड़ेगा adiabatic compression. Fourth will be again adiabatic compression, Q is equal to zero. अभी जो हीट एब्जॉर्ब्ड है और हीट रिजेक्टेड है, इन दोनों का डिफरेंस ही हमारा वर्क डन होता है, ठीक है। तो मान लो हमारे पास ये इस तरीके से एक साइकिल चलाई है ना, टैं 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 टैं, हमने इसको सौ जूल दिया, इसने तीस जूल बाहर फेंक दिया, तो वर्क डन कितना किया होगा? देखो एनर्जी कंजर्वेशन हमेशा वैलिड रहता है। Hundred will be equal to thirty plus W, आप यहाँ से डब्ल्यू की वैल्यू निकाल सकते हो। हमारे पास हमेशा वर्क डन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाती है Q in minus Q out. और ये जो क्यू आउट है ये हमारे किसी काम की नहीं है, इट्स वेस्ट, वेस्टेड है ना, वो सराउंडिंग में गई कहीं कहीं गई है, मैं क्या करूँ उसका। घर के बाहर एसी चलता है, कभी आपने ऐसे देखा एसी की गर्मी का हो इस्तेमाल कर ले, वो किसी काम की नहीं है हमारे, ठीक। तो ये हो जाती है हमारे पास वेस्ट। और इसीलिए फिर हमारे पास एफिशिएंसी में इस तरीके का फॉर्मूला आता है। काम का फॉर्मूला बस यही है। कभी टेक्निकल चीज़ें आपसे पूछ ली क्या प्रोसेसेस होते हैं, नाम बताओ, तो ये नाम बता देना। ग्राफ उसका कुछ इस तरीके से दिखता है। ऐसा ही क्यों डिज़ाइन किया, अभी हमने देख लिया कि भाई हमारे पास दो ही रिजर्वायर और एक इस तरीके से सिंक है, दो टेम्परेचर के हिसाब से कुछ बेस्ट मुझे डिसाइड डिज़ाइन करना है, तो मैं यही डिज़ाइन कर पाया। अभी आपके सामने हमने इसका डिज़ाइनिंग प्रोसेस देख लिया। फॉर्मूला बस यही एक काम का है, इकलौता।
A Carnot engine whose sink is at 300 Kelvin has an efficiency of 40%. By how much should the temperature of source be increased so as to increase its efficiency by 50% of original efficiency? बहुत ही अच्छा सवाल है। यहाँ पे हम सारी चीज़ें पहले समझ लेते हैं। जब भी देखो हमारे पास carnot cycle होगी या हीट इंजन बोला जाएगा, कुछ भी करना है, हमारे पास हमेशा दो टेम्परेचर होते हैं, एक होता है टी हॉट, एक होता है हमारे पास टी कोल्ड, और इनके अलग अलग नाम से इन्हें संबोधित किया जा सकता है। जैसे टी कोल्ड को सराउंडिंग बोल दिया, हीट सिंक बोल दिया, कुछ भी बोल दिया, आपको पता चल जाएगा, फील कर सकते हो आप इस चीज़ को। जैसे हुज सिंक इज, यहाँ पे बोल दिया ये, तो मेरे पास ये चीज़ वाली हुई है भाई, ये है 300 केल्विन। एच क्यों लिखा है इसको, के लिखेंगे, ओके। अब देखो 300 केल्विन ये सराउंडिंग होती है, जैसे 23 डिग्री के आसपास सराउंडिंग है, और मुझे हीट इंजन चलाना है, मैं सराउंडिंग का टेम्परेचर चेंज कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता। मैं तो जो गैस वैसे कुछ गर्म कर रहा हूँ, गैस उनको गर्म कर सकता हूँ, कुछ हीट डाल डाल के कुछ वहाँ पे टेम्परेचर इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, ये मेरे कंट्रोल में ही नहीं है, करेक्ट, ठीक है। अब देखो टी एच के साथ हम कुछ चेंजेस करेंगे। पहली बात तो यहाँ पे हमारे पास जो एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है, efficiency is equal to one minus T cold upon T H. गलती से अगर आपने इसको T H upon T C लिख दिया तो ये वाली वैल्यू वन से बड़ी हो जाएगी, वन से बड़ी हो जाएगी तो ये नेगेटिव हो जाएगा, आपको तुरंत पता चल जाएगा आपने गलती कर दी है, घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक। अच्छा, ये इसकी वैल्यू मुझे दी हुई है कितनी, पॉइंट फोर, फोर्टी परसेंट का मतलब होता है पॉइंट फोर। तो एक काम करते हैं, हम इसकी वैल्यू पता कर लेते हैं, टी एच की वैल्यू कितनी रही होगी। तो देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ भाई, हमारे पास point four is equal to one minus ये वाली वैल्यू आ जाती है T hot, sorry T cold, यानी कि three hundred kelvin divided by T hot. और एक चीज़, हमारे पास ये जो टेम्परेचर्स होते हैं वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर्स होते हैं, ऑलवेज इन केल्विन। इस चीज़ को गलती मत करना, केल्विन में होंगे हमारे टेम्परेचर्स दोनों के दोनों। यहाँ से हमें पता चलता है कि हमारे पास ये जो है three hundred upon T H की वैल्यू है पॉइंट सिक्स के बराबर, हाँ, थ्री हंड्रेड की is equal to T H into point six. यहाँ से टी हॉट की वैल्यू हो जाती है three hundred divided by point six, यानी three thousand divided by six, three thousand divided by six, ये कट जाता है इस तरीके से, थाउजेंड डिवाइडेड बाई टू, यानी कि पाँच सौ केल्विन पे हमारे पास ये था, ओरिजिनली ये पाँच सौ पे था। फिर उन्होंने क्या बोला, बहुत ही अच्छी चीज़ बोली है, ध्यान से पढ़ना, शब्दों का खेल है। How much should the temperature of source be increased, है ना। पहली बात इनने हमसे फाइनल टेम्परेचर नहीं पूछा, इंक्रीज कितना हुआ है वो पूछा है। So that the its efficiency increases by fifty percent of original efficiency. अब वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है 250 केल्विन। सॉल्व करते हैं। तो देखो अब की बार हमारे पास जो नई एफिशिएंसी होनी है, ईटा डैश मान लो मैं उसको लिख देता हूँ, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी पहले तो हम ये बताएं। ईटा डैश की वैल्यू होगी भाई पुरानी efficiency plus fifty percent of it. Fifty percent of it को मैं लिख सकता हूँ पॉइंट फाइव ईटा के बराबर। ओरिजिनली मेरे पास एफिशिएंसी कितनी थी, पॉइंट फोर थी, प्लस उसका आधा और उसमें जोड़ना है तो ये पॉइंट टू और उसमें ऐड करना पड़ेगा। पॉइंट सिक्स की मुझे एफिशिएंसी चाहिए, ठीक है, मिलेगी, सब मिलेगा आपको। तो बोलते हैं इसको point six will be equal to one minus, अब बताओ यार मैं टी कोल्ड इसको तो चेंज ही नहीं कर सकते, तो मेरे हाथ में ही नहीं है, तो यहाँ रहने वाला है तीन सौ as it is divided by T hot. हमारे पास नया जो हमें चाहिए उसको मैं बोल देता हूँ भाई मुझे चाहिए टी टू की वैल्यू, टी टू की वैल्यू चाहिए। यहाँ से मेरे पास वैल्यू जाती है three hundred divided by T two must be equal to point four, यानी कि टी टू की वैल्यू आ जाती है three hundred, three thousand divided by four हो जाता है, ये हो जाता है मेरे पास सेवन फिफ्टी केल्विन। मार्क कर दो सेवन फिफ्टी केल्विन और आंसर गलत हो जाएगा क्योंकि हमसे टी टू पूछा नहीं है। हमसे पूछा है कि टी एच जो था पाँच सौ, वहाँ से हमें पहुँचाना है इसको टी टू जो है सेवन फिफ्टी। डेल्टा टी की वैल्यू कितनी होगी, कितना टेम्परेचर इंक्रीज़ किया है, टू फिफ्टी केल्विन, और B becomes our correct answer. बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा सवाल था ये। The efficiency of a heat engine working between a heat source and a heat sink is one by six. The temperature of the sink is reduced by 62 degrees. Its efficiency gets doubled. What is the temperature of the heat source? अब ये बहुत ही अच्छा सवाल है। हमें ना यहाँ का टेम्परेचर दिया है ना यहाँ का टेम्परेचर दिया है, पर यहाँ का जो भी टेम्परेचर है आप देखो यहाँ पर उसकी वैल्यू में से कुछ कम कर दिया हमने, 62 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया, तो यहाँ का टेम्परेचर कम हो गया होगा, एफिशिएंसी बढ़ जाएगी हमारे पास। और एफिशिएंसी बढ़ जाएगी तो बताओ यहाँ पर what is the temperature of the heat source, हमें हीट सोर्स का टेम्परेचर बताना है। लेट्स से इसको मैं बोल देता हूँ ये टी एच है। अच्छा यहाँ भी इसकी वैल्यू टी एच रहने वाली है। ये होगा हमारे पास टी सी, यहाँ पर हो जाएगा टी सी माइनस सिक्सटी टू, इस तरीके से। बहुत ही अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। कैसे आया सॉल्व करते हैं। देखो ये बहुत ही अच्छा सवाल है। मान लो हमें यहाँ पर कुछ टी हॉट होता और यहाँ पर हमारे पास जो एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी की वैल्यू दी हुई है वन बाय सिक्स। तो एक काम करते हैं, पहले तो एफिशिएंसी का फॉर्मूला लिखते हैं। देखो efficiency will be equal to one by six, ये क्या चीज़ है, one minus T cold divided by T H, इस तरीके से।
ये हमारे पास पहली यहाँ से इक्वेशन आ जाएगी, क्या आ जाएगी हमारे पास आ जाता है, देखो यहाँ से T C upon T H की जो वैल्यू है वो आ जाती है, ये दूसरी तरफ गया, ये one minus one by six हो जाएगा, ये इस तरफ आ जाएगा तो ये हो जाता है हमारे पास फाइव बाई सिक्स इस तरीके से। ये मेरे पास पहली इक्वेशन आ चुकी है। ठीक, अब दूसरी इक्वेशन यहाँ पर लिखेंगे हम। यहाँ पे क्या बोला, एफिशिएंसी डबल हो गई है, डबल हो गई है तो यहाँ की जो एफिशिएंसी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, टू डिवाइडेड बाई सिक्स इस तरीके से। अब मैं लिख दूंगा फिर से, अब के बार क्या हो जाएगा, efficiency is equal to two divided by six, that will be equal to one minus cold का टेम्परेचर कितना है, T C minus sixty two. अब यहाँ पे ध्यान देना, हमारे पास ये सिक्सटी टू डिग्री सेल्सियस कम किया है। ये जो वैल्यूज़ होती है टेम्परेचर की एब्सोल्यूट टेम्परेचर्स होते हैं, लेकिन डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस की बात करें तो केल्विन और डिग्री सेल्सियस में डिफरेंसेस एक्चुअली सेम ही रहते हैं ना। तो ये यहाँ पे आप T C minus sixty two kelvin आप इसको मान सकते हो। यहाँ लिख दूंगा मैं T C minus sixty two kelvin divided by यहाँ पे टी एच, इस तरीके से कुछ होगा। ऑलराइट, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ T C minus sixty two upon T H, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो ये दूसरी तरफ चला गया, ये वाला इस तरफ हो गया माइनस हो जाएगा, तो ये बात one minus one by three है, तो बेसिकली ये हमारे पास हो जाता है टू बाई थ्री इस तरीके से। इक्वेशन नंबर टू, कितने वेरिएबल्स हैं, दो वेरिएबल्स हैं, T C T H, T C T H, दो इक्वेशन आ चुकी हैं, बहुत ही आसानी से ये सॉल्व हो जाएंगी। जैसे यहाँ पे मैं देखता हूँ कि मेरे पास हो जाता है, अच्छा एक काम करते हैं, इसको फोर बाई सिक्स ही रहने देते हैं, तो मैं लिख दूंगा यहाँ पर six T C minus six into sixty two will be equal to four T H, इस तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है इस जगह से, देखो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, six times T C is equal to five times T H, ऐसा मैं लिख सकता हूँ। ये वाली वैल्यू को आप यहाँ पे रख दो तो मेरे पास आ जाता है five times T H minus six into sixty two is equal to four times T H. यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है सिर्फ T H is equal to six times sixty two, इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, और यहाँ जाएगा सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, थ्री सेवेंटी टू इस तरीके से। ये जो आंसर हमारे पास आया ये आएगा केल्विन में, थ्री सेवेंटी टू केल्विन हमारे पास यहाँ का हॉट का टेम्परेचर आ गया है, लेकिन ऑप्शन सारे के सारे डिग्री सेल्सियस में है। तो यहाँ पर हमारे पास टी एच की जो वैल्यू हो जाएगी, अगर डिग्री सेल्सियस में करना है तो मैं करूँगा three seventy two minus two seventy three करना पड़ेगा, तो ये वैल्यू आ जाती है नाइन्टी नाइन केल्विन और सॉरी नाइन्टी नाइन डिग्री सेल्सियस, और सी बन जाता है हमारे पास हमारा करेक्ट आंसर। सॉरी मैंने स्टार्टिंग में I think D बोल दिया था, <laughs> करेक्ट आंसर इसका 99 डिग्री सेल्सियस है। अच्छा अब यहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है, अच्छा टी हॉट तो हमने बता दिया, बताओ टी कोल्ड की वैल्यू कितनी रहने वाली है। टी कोल्ड की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से मैं देख सकता हूँ T cold is equal to five divided by six into T hot.
यहाँ पे टी हॉट कौन सा आएगा, ये डिग्री सेल्सियस वाला मत यूज़ कर लेना, गलत हो जाएगा, केल्विन वाला यहाँ पे यूज़ होएगा। तो इसकी वैल्यू जाती है five divided by six multiplied by, ये थी क्या वैल्यू हमारे पास, सिक्स इंटू सिक्सटी टू तो था, सिक्स इंटू सिक्सटी टू, तो ये आ जाता है मेरे पास five into sixty two which is equal to, इसकी वैल्यू आ जाती है ज़ीरो, यहाँ पर आ जाएगा six five thirty three one zero kelvin. या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ टी कोल्ड, अब इसको डिग्री सेल्सियस में लेके आओ तो ये वैल्यू आ जाती है मेरे पास 310 में से 273 को माइनस करेंगे, ये आ जाता है हमारे पास 37 डिग्री सेल्सियस। डी उस केस में आंसर हो जाता है अगर हमसे कोल्ड टेम्परेचर पूछ लिया होता है इस तरीके से, तो ये वाला आ जाता है मेरे पास 37 डिग्री सेल्सियस, और फिर यहाँ का पूछ लेते तो इसमें से और 62 को माइनस कर दो तो आपको यहाँ का टेम्परेचर मिल जाता। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा है, एक छोटा सा पार्ट है प्यारे से सुंदर से कलरफुल से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने इलेवंथ और ट्वेल्थ के सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर किया है, बहुत सारे पी वाई क्यूज़ को सॉल्व करे हैं विद कलरफुल ग्राफिक्स, ताकि आपको एकदम अच्छे से विजुअलाइजेशन हो जाए, और साथ में आप पीडीएफ भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो ताकि आप लास्ट मिनट में नोट से रिविजन कर पाओ। Link is in the description. आ जाओ, स्ट्रक्चर तरीके से पूरी फिजिक्स को कर लेते हैं इलेवंथ और ट्वेल्थ की। मैं मिलूंगा आपसे फुल कोर्स में।